Hello everyone, welcome to IAS PCS Simplified. और इस वीडियो में हम लोग जानेंगे, ये स्निपेट वीडियो है, छोटा सा वीडियो होगा लेकिन बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव होगा अगर आप कंसर्न है किसी किसी स्मॉलर टॉपिक्स के लिए। तो Statue of Unity के बारे में जानते हैं। Statue of Unity जो कि काफ़ी न्यूज़ में था, जो बहुत सारा कंट्रोवर्सी भी क्रिएट किया था, बट हाँ ये सक्सेसफुल रहा है। ये आ, मतलब बहुत ही अच्छा टूरिज्म के लिए बहुत ही खास रहा है। तो स्टार्ट करते हैं Statue of Unity के बारे में। तो पीएम नरेंद्र मोदी जो है वो अनवेल किए थे वर्ल्ड्स के टॉलेस्ट, वर्ल्ड की टॉलेस्ट है ये। सबसे बड़ी बात ये हो जाएगी, आपको ये ध्यान रखना है ये वर्ल्ड वर्ल्ड की टॉलेस्ट स्टैच्यू है, जिसको कहते हैं Statue of Unity. किस पे बना है? तो ये बनाया गया है सरदार वल्लभ भाई पटेल पे, ठीक है। उनकी 143वीं बर्थ एनिवर्सरी पे बनाया गया, ठीक है। अब इन इसकी डायमेंशंस को समझते हैं। क्यों डायमेंशन समझना? क्योंकि डायमेंशंस पूछते हैं एग्जाम में। तो बनाया गया एक मीटर का है ये, जिसको 597 फीट भी कह सकते हैं, इसके इक्विवेलेंट का हाइट का है। और इसको बनाया गया है नर्मदा वैली के पास। केवडिया एक कॉलोनी है नर्मदा डिस्ट्रिक्ट gujrat में, ठीक है। Narmada valley, Kevadia colony, Narmada district, Gujarat. इसको कब कब बनाया गया? तो अक्टूबर थर्टी फर्स्ट दो हज़ार अठारह से को किया गया इसको इनॉग्रेट। तो Statue of Unity के बारे में जान गए इतना कि ये gujrat में बनाया गया है, केवडिया कॉलोनी, नर्मदा डिस्ट्रिक्ट, gujrat में, ठीक है। ये जो है वो सरदार वल्लभ भाई पटेल पे है और उन उनके वन फोर्टी थर्ड बर्थ एनिवर्सरी पे इसको वो किया गया, अनवेल किया गया है, ठीक है। अब इसके हम लोग ओवरऑल हाइट विथ बेस, अभी हम लोग हाइट जान गए कि एक सौ बिरासी मीटर का है, दैट इज 597 फीट का है। लेकिन हम लोग कुछ देखिए, जैसे बेस क्या होता है ना कि स्टैंड होता है, उस स्टैंड पे हम लोग स्टैच्यू खड़ा करते हैं। तो ये स्टैंड विथ बेस के साथ अगर हम देखा जाए ना, तो इसकी अगर बेस के साथ इसकी स्टैंड देखते हैं तो ये टोटल है 240 मीटर, दैट इज 182 इसकी तो हाइट हो गई एक्चुअल हाइट, बट इसकी अगर बेस को कंसिडर करेंगे तो 240 है, ठीक है। अब हम लोग आगे समझते हैं इसके डिजाइनर। देखिए सब बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये डिजाइनर। तो डिजाइनर है इनके वी सुथर जी, एक मिनट, हाँ इनके डिजाइनर है राम वी सुतर। तो ये नाम याद रखना आपको, ये एग्जाम में पूछता है डायरेक्टली, ठीक है। अब अगर हम लोग मैन्युफैक्चरिंग कंपनी की बात करें तो ये है L N T. L N T complete help की है इसको बनाने में, ठीक है। लार्सन एंड टूब्रो। इसकी टोटल टोटल कॉस्ट पड़ी है 2400 करोड़। उसके बाद में इसकी मेंटेनेंस के लिए 650 करोड़ लगी है, ठीक है। तो this is all about Statue of Unity, ठीक है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आपको ध्यान रखना है, क्योंकि Statue of Unity पे एक तो कंट्रोवर्सी था बहुत ज़्यादा, और तीसरा क्या है, तीसरा ये है कि आपको एग्जाम में ये बहुत फ्रिक्वेंट पूछता है क्योंकि ये वर्ल्ड की टॉलेस्ट स्टैचू है, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखना है, ठीक है।